गुड इवनिंग बच्चों। देखो बच्चों, अपने history जो है, इतिहास जो है, उसमें अपने जो थर्ड बुक है, इस थर्ड बुक की अपने चर्चा कर रहे थे और अपने जो चैप्टर पढ़ रहे थे वो था चैप्टर बारहवा, जिसका नाम है भैया औपनिवेशिक शहर। इस चैप्टर की अपने चर्चा कर रहे थे। एक क्लास अपने हो चुकी है। औपनिवेशिक किसे कहते हैं, औपनिवेशिक शहर कौन से थे, किस प्रकार से बसाए गए थे, किन्होंने बसाए थे, इन सारी बातों के ऊपर चर्चा अपने फर्स्ट क्लास में कर चुके हैं। आज अपने इसी चैप्टर की सेकंड क्लास है, लेकिन उससे पहले आज का क्वेश्चन जिसका आंसर जो है वो आपको कमेंट बॉक्स में देना है। क्वेश्चन है भैया, संथाल विद्रोह कब हुआ था? संथाल विद्रोह कब हुआ था? आपको सन बतानी है भैया कि कौन से साल में संथाल विद्रोह हुआ था। क्लियर है। अब करते हैं भैया अपने चैप्टर की स्टार्टिंग। देखो भैया, आज का अपना जो टॉपिक है वो है औपनिवेशिक शहरों की पड़ताल। पड़ताल यानी जांच। औपनिवेशिक शहर कौन से भैया? जो अंग्रेजों के समय बसाए गए थे वो है औपनिवेशिक शहर। मुंबई, कोलकाता, अपने मद्रास, इन शहरों की बात करेंगे, ठीक है। इसमें फर्स्ट पॉइंट आता है औपनिवेशिक रिकॉर्ड्स और शहरी इतिहास। मतलब औपनिवेशिक काल जो था भैया, अंग्रेजों के समय जो है यहाँ पर एक प्रकार से रिकॉर्ड्स कैसे रखा जाता था, आंकड़े किस प्रकार से जुटाए जाते थे, उनके ऊपर अपने चर्चा करेंगे। औपनिवेशिक रिकॉर्ड्स मतलब अंग्रेजों के द्वारा किसी भी शहर का या वहां की गतिविधियों का रिकॉर्ड क्यों रखा जाता, कैसे रखा जाता। प्लस शहरी इतिहास मतलब उस समय के शहरों का इतिहास क्या था, शहर किस प्रकार से बसाए गए थे, शहरों का विकास किस प्रकार से हुआ था। तो देखो भैया, औपनिवेशिक शासन बेहिसाब आंकड़ों व जानकारियों पर आधारित था। औपनिवेशिक शासन का मतलब भैया यहाँ पर औपनिवेशिक शासन आ जाए मतलब इसका क्या मतलब हो गया, अपने अंग्रेजों से। अरे भारत पे अंग्रेजों का अधिकार था तभी तो वह औपनिवेशिक शासन था। अंग्रेज भारत के ऊपर साम्राज्य चला रहे थे, अंग्रेज यहाँ की शासन व्यवस्था का संचालन कर रहे थे। तो यहाँ पर भैया अंग्रेजों के द्वारा जो शासन व्यवस्था का संचालन जो किया जाता था वो किस आधार पे, बेहिसाब आंकड़े मतलब वो रिकॉर्ड सकते थे और जानकारियों पर आधारित था। हर शहर के बारे में वो जानकारी जुटाते रहते थे कि वहां पर क्या चल रहा है, किस प्रकार से चल रहा है। अरे यहाँ पर कई शहर थे, जबकि अंग्रेजों की संख्या क्या थी, कम थी। अंग्रेज क्या थे, नाम मात्र के तो थे एक प्रकार से। तो यहाँ पर वो जानकारियां कैसे रखते थे, शहर की व्यवस्था कैसे चलाते थे, उसके लिए भैया इन्होंने रिकॉर्ड्स बनाने स्टार्ट कर दिए। हर शहर की जनसंख्या कितनी है, वहां पर कितने लोग हैं, कितने स्त्री है, कितने पुरुष है, जनगणना उन्होंने करने प्रारंभ कर दी। बाजार कैसे हैं, राजा कौन है, मेन आदमी कौन है, मतलब हर प्रकार से वो सारा क्या रखने लग गए थे, रिकॉर्ड्स रखने लग गए थे।
हिसाब किताब रखने के लिए व्यापारिक गतिविधियों का वो क्या करते थे, ब्यौरा रखते थे। मतलब हिसाब किताब कैसे रखते थे भैया, कितना व्यापार हुआ, कितना आयात हुआ, कितना निर्यात हुआ, कितना फायदा हुआ, कितना नुकसान हुआ, इसका पूरा वो क्या रखते थे, ब्यौरा रखते थे। मतलब एक प्रकार से रिकॉर्ड रखते थे। आगे देखो, समय समय पर सर्वेक्षण करते, समय समय पर जो व्यापारिक गतिविधियां थी या जो बाजार वगैरह थे उनका वो क्या करते थे, सर्वेक्षण करते थे। सर्वेक्षण मतलब जांच पड़ताल करते थे, वहां पर जाकर देखते थे कि क्या चल रहा है, सही चल रहा है या नहीं चल रहा, कोई कमी है या नहीं है। तथा सरकारी रिपोर्ट भी क्या करते थे, प्रकाशित करते थे। और वहां पर उन्होंने जो देखा, जो उन्होंने पाया, उसकी वो क्या करते थे, एक रिपोर्ट पेश करते थे। अरे जैसे अपने स्कूल में नहीं होता क्या, कई बार कोई बाहर से चेकिंग आ जाती है कि आपकी स्कूल में कोरोना का पालन हो रहा है या नहीं हो रहा, स्टूडेंट्स मास्क लगा रहे हैं या नहीं लगा रहे, सोशल डिस्टेंसिंग है या नहीं है, तो वो क्या करते हैं, बाहरी जो टीम आती है चार पांच व्यक्तियों को, वो क्या करती है, जांच करती है और जांच करके उसका एक ब्यौरा, एक रिकॉर्ड तैयार कर लेती है और उस रिपोर्ट को क्या कर देती है, आगे पेश कर देती है। तो इसी प्रकार से अंग्रेजों के द्वारा भैया भारत में ऐसा किया जाता था। अब देखो यहां पर दो क्वेश्चन बने रहे भैया, इस टॉपिक से दो क्वेश्चन बनते हैं और दोनों ही क्वेश्चन आपकी बोर्ड एग्जाम में पूछे जा चुके हैं। क्वेश्चन देखना भैया, अंग्रेजों ने क्या किया भैया, धीरे धीरे मानचित्र भी तैयार किए। मतलब जो शहर थे ना उनके क्या बना लिए, मानचित्र। जैसे साहब ये कौन सा है, अपने कलकत्ता है, मानचित्र बना लिया अंग्रेजों ने। अब अंग्रेजों ने मानचित्र बना के यहाँ पे इसमें बाजार है, यहाँ पर इसमें किला है, यहाँ पर इसमें स्कूल है, यहाँ पर इसमें मस्जिद है, इस प्रकार से उसका भी एक क्या करते थे, वो रिकॉर्ड रखते थे। अब यहाँ पर देखो एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि अंग्रेजों के समय जो नक्शे बनाए गए थे वो नक्शे क्यों बनवाए जाते थे। ये क्वेश्चन आ चुका है भैया, कब, आपके 2015, 2017 और 2019 की बोर्ड एग्जाम में यह पूछा जा चुका है। एक बार आरबीएसई में पूछा जा चुका है, दो बार सीबीएसई बोर्ड में पूछा जा चुका है कि अंग्रेजों के द्वारा जो मानचित्र होते थे वो क्यों तैयार करवाए जाते थे। और भैया मानचित्र तैयार करने का जो कार्य है वो कौन करता था, सर्वे ऑफ इंडिया, जिसका गठन कब हुआ था, अठारह सौ अठहत्तर में। ध्यान रखना भैया, सर्वे ऑफ इंडिया इनके द्वारा मानचित्र तैयार किए जाते थे और सर्वे ऑफ इंडिया का गठन कब हुआ था, अठारह सौ अठहत्तर में। अब यहां पर क्वेश्चन यह है कि अंग्रेजों के द्वारा ये नक्शे या मानचित्र जो है वो क्यों तैयार करवाए जाते थे। भैया फर्स्ट कारण तो यह है कि शहर की बनावट और भूदृश्य को समझने के लिए, कि मतलब शहर की बनावट कैसी है, आयताकार है, वर्ताकार है, गोलाकार है, त्रिभुजाकार है, कैसी बनावट है, और भूदृश्य मतलब वहां की जमीन कैसी है, पहाड़ी है, मैदानी है, धरातली है, समतल है, किस प्रकार की वहां पर मैदान है, उसका पता लगाने के लिए। सेकंड है भैया इलाकों पर नियंत्रण रखने के लिए कि हाँ साहब ये इलाका है, इस पर एक डायग्राम बना लो, फिर इसके अकॉर्डिंग अपने इसके ऊपर क्या रखेंगे, कंट्रोल रखेंगे, इसके ऊपर नियंत्रण रखेंगे कि ये अपना क्षेत्र है, इसके ऊपर आपको नियंत्रण रखना है।
तीसरा भैया व्यवसाय को विकसित करने के लिए मानचित्र बना दिया शायद ये है, ठीक है। अब इसमें व्यवसाय विकसित करना है तो अब जैसे ये सेंटर का एरिया हो गया, यहाँ पे बाजार स्थापित कर दो भैया, ठीक है। तो बाजार विकसित करने के लिए या व्यापार को विकसित करने के लिए या व्यवसाय को विकसित करने के लिए भी मानचित्र या नक्शे बनाए जाते थे। इसके अलावा अपनी सत्ता को मजबूत करने के लिए, मतलब मानचित्र बना दिया कि हाँ साहब ये अपना इलाका है, अपना क्षेत्र है, ठीक है। अब इसको क्या कर दो, एक प्रकार से मजबूत बना दो, इसको इस प्रकार से तैयार कर दो कि शत्रु या दुश्मन जो है वो हमारे ऊपर क्या नहीं कर सके, आक्रमण नहीं कर सके। कहने का मतलब हो गया अपनी सत्ता को क्या कर लो, मजबूत कर लो, अपने क्षेत्र को क्या कर लो, मजबूत कर लो, ताकतवर कर लो। इसके लिए भी मानचित्र बनाए जाते थे। इसके अलावा पहाड़ों, नदियों, जंगलों का पता लगाने के लिए कि अपने इस क्षेत्र में कितने पहाड़ है, कितने यहाँ पर जंगल है, जंगलों में किस प्रकार के पेड़ पौधे हैं, नदियाँ कहाँ से गुजरती है, कितनी नदियाँ यहाँ से निकलती है, इन सब बातों का। अब जैसे अपने जियोग्राफी में नहीं आते क्या भैया, जियोग्राफी में अपने प्राकृतिक जो डायग्राम होते हैं वो किस लिए बनाते हैं, इसीलिए बनाते हैं कि यहाँ से ये नदी गुजरे है, यहाँ पर ये पहाड़ी क्षेत्र है, यहाँ पर ये मैदानी क्षेत्र है। तो इसी प्रकार से जो अंग्रेज थे भैया वो अपना साम्राज्य यहाँ पर मजबूत करने के लिए, अपनी सत्ता को बढ़ाने के लिए, व्यापारिक गतिविधियाँ बढ़ाने के लिए एक प्रकार से क्या बनाते थे, नक्शे या मानचित्र बनाते थे। और उन्हीं के माध्यम से भैया देश की शासन व्यवस्था का या उस क्षेत्र की शासन व्यवस्था का क्या करते थे, संचालन करते थे। ये मानचित्र जो है वो किसके द्वारा बनाए जाते थे, सर्वे ऑफ इंडिया, जिसका गठन कब हुआ था, 1878 में। क्लियर है। अब देखो भैया, अब ये मानचित्र बना लिए, ठीक है। अब ये सारे मानचित्र वगैरह का ये अंग्रेज क्या रखते थे, रिकॉर्ड रखते थे कि ये इसका मानचित्र है, ये इसका मानचित्र है, ये इसका सर्वेक्षण है, ये इसकी सरकारी रिपोर्ट है। अब बात ये आती है कि साहब ये रिकॉर्ड जो है वो रिकॉर्ड इनके द्वारा क्यों रखे जाते थे। अंग्रेज जो थे हर गतिविधि का, हर व्यापारिक क्षेत्र का, आयात निर्यात का, हर शहर का, हर सिटी का, हर कस्बा का अपने क्या रखते थे, एक आंकड़ा रखते, एक रिपोर्ट रखते, एक प्रकार से उसका ब्यौरा रखते थे। अब क्वेश्चन ये पूछते हैं ये क्यों रखते थे, इसके पीछे कारण क्या है। तो कारण भैया देखो, इसके ऊपर भी अपने राजस्थान बोर्ड में क्वेश्चन आ चुका है 2018 में कि अंग्रेजों के द्वारा जो रिकॉर्ड्स रखे जाते थे उनको रखने का प्रमुख कारण क्या है, वो रिकॉर्ड्स क्यों रखे जाते थे। तो ध्यान से समझने भैया, आप वो जैसे मान लो स्कूल है, अपने स्कूल में भैया आपका रिकॉर्ड रखा जाता है कि आपके दसवीं में कितने आए, आठवीं में कितने आए, आप कब स्कूल में आए, कब आपने छुट्टी की, आपने कितने दिन की सीएल ली, आपने कितनी फीस जमा कराई, आपने फीस जमा कराई या नहीं कराई, आपने कौन सा टेस्ट दिया है, कौन सा नहीं दिया, ये सब हम लोग क्या करते हैं, रिकॉर्ड रखते हैं। रिकॉर्ड क्यों रखते हैं, अगर कोई पूछ ले रिकॉर्ड क्यों करते हैं, क्यों रखा जाता है, क्योंकि बाई चांस मान लो कोई फ्लाइंग आ जाए, कोई पूछ ले या आपके गार्जियंस पूछ ले तो उनको दिखाने के लिए, ठीक है। तो उसी प्रकार से भैया जो अंग्रेज होते थे वो रिकॉर्ड्स रखते थे। क्यों रखते थे वो रिकॉर्ड्स, आखिर उनका उद्देश्य क्या था, यह अपने क्वेश्चन पूछा जा चुका है 4 नंबर का। तो ध्यान रखना भैया, पहला पॉइंट तो क्या है, जनसंख्या की गणना, कमी और वृद्धि का पता लगाने के लिए कि अपने जनसंख्या कितनी है, कितनी बढ़ी है, कितनी कम हुई है, कितनी जन्म दर हुई है, कितनी मृत्यु दर हुई है, इन सब का पता लगाने के लिए वो क्या रखते थे, रिकॉर्ड रखते थे। जैसे मान लो भैया अपने कह दें कि 1800 ईस्वी में अंग्रेजों के पास एक रिकॉर्ड था कि भारत की जनसंख्या हजार है, ठीक है। अब आपको पूछ ले कि 1900 ईस्वी में जनसंख्या कितनी हो गई, 1900 में मान लो अपने 2000 हो गई, तो अब आपके पास में रिकॉर्ड होगा कि 1800 में तो 1000 थी, 1900 में 2000 हो गई, इसका मतलब कितने लोग बढ़ गए, 1000 लोग बढ़ गए। ये आपने आइडिया कैसे लगाया? ये इसीलिए लगाया क्योंकि आपके पास में 1800 का क्या है, रिकॉर्ड है। 1800 का आपके पास में क्या है, रिकॉर्ड है, तभी तो बता दिया। तो यहाँ पर भैया जो जनसंख्या है उस जनसंख्या की गणना करने, कमी का पता लगाने और वृद्धि का पता लगाने के लिए क्या किए जाते थे, रिकॉर्ड रखे जाते थे। अब यहाँ पर भैया एक क्वेश्चन पूछा जाता है कई बार कि भारत में पहले जनगणना जो है वो कब हुई थी, 1872 में हुई थी भैया। और किसके काल में हुई थी, अंग्रेज गवर्नर जनरल था जिसका नाम था लॉर्ड मेयो। लॉर्ड मेयो के काल में भी अठारह में पहली जनगणना हुई थी, लेकिन यह व्यवस्थित जनगणना नहीं थी, सभी लोगों की गिनती नहीं हुई थी। इस वजह से फिर अठारह सौ इक्यासी ईस्वी में पहली बार भारत में व्यवस्थित जनगणना हुई और उस समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था, लॉर्ड रिपन। और अठारह सौ इक्यासी से भैया प्रतिवर्ष 10 साल से अपने क्या होती है, भारत में जनगणना होती है। जैसे अभी कौन सी हो चुकी है, अपने 2011 की जनगणना हो चुकी है, ठीक है। तो यहां पर भैया जनसंख्या के लिए दूसरा है शहर और ग्रामीण जनसंख्या का हिसाब रखने के लिए कि शहर की आबादी कितनी है, गांव की आबादी कितनी है, उसका भी अलग-अलग हिसाब रखने के लिए रिकॉर्ड रखे जाते थे। तीसरा, शहरों में व्यापारिक गतिविधियां किस प्रकार चल रही है, मतलब शहरों में जो व्यापार है वो किस प्रकार से हो रहा है, लाभ हो रहा है, नुकसान हो रहा है, फायदा हो रहा है, नुकसान हो रहा है, आयात ज्यादा हो रहा है, निर्यात ज्यादा हो रहा है, उन सभी गतिविधियों पर नजर रखने के लिए भी रिकॉर्ड रखे जाते थे। कानून व्यवस्था बनाए रखने के लिए कि उस क्षेत्र में अपने कानून व्यवस्था किस प्रकार से बनाए, कानून व्यवस्था बनाने के लिए अपने पास में रिकॉर्ड होना जरूरी है कि भाई साहब वहाँ की आबादी कितनी है, वहाँ का क्षेत्रफल कितना है, उसके अनुसार फिर वहाँ पर व्यवस्था बनाई जाए। तो कानून व्यवस्था कायम करने के लिए रिकॉर्ड रखे जाते थे। इसके अलावा या वहाँ पर बीमारियां, मृत्यु दर, इनका पता लगाने के लिए भी क्या रखे जाते थे, रिकॉर्ड्स रखे जाते थे। तो यहाँ पर दो क्वेश्चन बनते हुए ध्यान रखना, अंग्रेजों के द्वारा मानचित्र जो है वो क्यों तैयार करवाए जाते हैं, पहला क्वेश्चन। दूसरा भैया अंग्रेजों के द्वारा रिकॉर्ड्स क्यों रखे जाते थे, ठीक है। इनको लिखा दूंगा अभी मैं आपको नोट्स में अच्छी तरह से। अब बात करते हैं भैया बदलाव और रुझान। बदलाव और रुझान भैया ब्रिटिश काल में धीरे धीरे जो है वो एक प्रकार से इन शहरों में बदलाव आया।
अपने मुगल साम्राज्य का पतन हो गया था अठारह सौ सत्तावन में। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय अंतिम मुगल बादशाह था बहादुर शाह जफर या बहादुर शाह द्वितीय, जिसकी मृत्यु हो गई। मृत्यु होने के बाद में या अंग्रेजों ने धीरे धीरे संपूर्ण भारत के ऊपर अपना आधिपत्य स्थापित कर लिया। और आधिपत्य स्थापित करने के बाद में भैया इन शहरों में एक प्रकार से क्या होने लगे, बदलाव होने लगे और नए नए रुझान जो है वो अपने सामने आए। कैसे आए देखो, 1800 ईस्वी तक भैया शहरीकरण की जो रफ्तार थी वो कैसी थी, धीमी थी। कहने का मतलब हो गया 1800 ईस्वी तक लगभग 9.4 प्रतिशत लोग जो है वो कहाँ रहते थे, शहरों में रहते थे, और 90 परसेंट लोग जो है वो कहाँ पर रहते थे, गांवों में रहते थे। लेकिन भैया अब इसमें चेंजिंग आनी स्टार्ट हो गई। चेंजिंग क्यों आई थी उसकी चर्चा अपने आगे करेंगे। वो चेंजिंग किस प्रकार से आई भैया, यही आंकड़ा जो है वो 1900 से लेकर 1940 के मध्य, मतलब इन 40 सालों के बीच में यही 9 परसेंट से जो आबादी है वो कितने परसेंट हो गई, तेरह परसेंट हो गए। मतलब पहले 9 परसेंट लोग शहरों में रहते थे और अब कितने परसेंट रहने लग गए, तेरह परसेंट लोग शहरों में रहने लग गए। अपने बड़े बड़े जो शहर थे भैया, मद्रास है, बंबई है, कलकत्ता है, ये क्या बन गए, एक विशाल शहर बन गए, एक बड़े शहरों के रूप में उभर कर ये सामने आए। ठीक है, क्यों? क्योंकि भैया अठारह सौ तिरपन ईस्वी में किसकी शुरुआत हो गई थी, रेलवे की शुरुआत हो गई थी। किसकी शुरुआत हो गई थी, रेलवे की। अब यहां पे क्वेश्चन आता है, भारत में पहली रेल कब चली, अठारह सौ तिरपन में, कोई दिक्कत नहीं है। किसके समय चली थी भैया, ध्यान रखना, उस समय भारत का गवर्नर जनरल था लॉर्ड डलहौजी, इसके समय चली थी भैया। कितने किलोमीटर चली थी, चौंतीस किलोमीटर चली थी। कहां से कहां तक, मुंबई से लेकर थाना तक चली थी भैया। ठीक है, तो भारत में भी अठारह सौ तिरपन में रेलवे की क्या हो गई, शुरुआत हो गई। अब यहां पर भी देखो क्वेश्चन पूछा हुआ है कि रेलवे की शुरुआत से शहरों के ऊपर क्या प्रभाव पड़ा। रेलवे की शुरुआत हो गई भैया, उससे शहरों के ऊपर क्या प्रभाव पड़ा, तो प्रभाव भैया क्या पड़ा, अपने पहला तो आर्थिक गतिविधियों के क्या बन गए, शहर केंद्र बन गए। मतलब आर्थिक गतिविधियां जो है वो कहां पर होने लग गई, शहरों में होने लगी। शहर आर्थिक गतिविधियों के लेन देन के क्या बन गए, केंद्र बन गए। और जितने भी रेलवे स्टेशन थे भैया वो कच्चे माल के क्या बन गए, संग्रह बन गए। मतलब वहीं पर कच्चा माल उतारा जाता और वहीं से कच्चा माल चढ़ाया जाता। इसके अलावा यह जो बंदरगाह थे उन बंदरगाहों का क्या हो गया, धीरे धीरे अस्तित्व समाप्त हो गया या बंदरगाहों का महत्व कम हो गया। कम इसलिए हो गया क्योंकि भैया बंदरगाह से अपने जहाज से जो माल जाता था उसमें समय ज्यादा लगता था, उसमें समय ज़्यादा लगता था, जबकि रेलवे जो है, रेलवे के आने से सामान जो है वो अधिक मात्रा में जाने लगा और समय भी कम लगने लगा। तो जो अपने बंदरगाह थे, जो दक्कन थे, उनका महत्व क्या हो गया, कम हो गया। जैसे अपने एक दक्कन है भैया गंगा नदी के किनारे, जिसका नाम था मिर्जापुर दक्कन। अपने रेलवे के स्थापना से पहले भैया जो लगभग लगभग व्यापार होता था वो इसी के माध्यम से होता था, लेकिन रेलवे की स्थापना होने के बाद में इसका महत्व क्या हो गया, कम हो गया। अब रेलवे की स्थापना हुई भैया, रेलवे की स्थापना होने से क्या हुए, शहरों में रेलवे वर्कशॉप बने। रेलवे वर्कशॉप मतलब जहां पर रेलवे का काम क्या आता है, रेलगाड़ियों से संबंधित कार्य क्या आता है, और रेलवे कॉलोनियां बसी भैया। जैसे अपने रेलवे स्टेशन के पास में देखते हो ना अपने रेलवे कॉलोनी, इस प्रकार की वहां पर क्या बसाई गई, कॉलोनियां बसाई गई शहरों में। तथा कई रेलवे नगरों का अस्तित्व भी आया। अब यहां पे ध्यान रखना भैया, इन तीन नगरों के नाम आपको याद होने चाहिए। ये क्वेश्चन पूछा हुआ है। क्वेश्चन आता है कि रेलवे की शुरुआत होने के बाद कौन से तीन नए रेलवे नगरों का अस्तित्व आया, तो जमालपुर, वाल्टेयर और बरेली। ठीक है, इसके अलावा यह आवागमन और आयात निर्यात जो है वो भी क्या हुआ, पहले के मुकाबले बढ़ा। क्यों? क्योंकि रेलवे की शुरुआत हो गई भैया, तो आयात निर्यात जो है वो भी आसानी से होने लग गया, लोगों का आवागमन जो है वो भी एक प्रकार से आसानी से होने लग गया। इसके अलावा भैया अपने औद्योगिक विकास ही बढ़ा। औद्योगिक विकास कहाँ बढ़ा, शहरों में बढ़ा। क्यों? क्योंकि रेलवे की शुरुआत कहाँ हुई थी, शहरों में हुई थी। इसके कारण भैया शहरों में उद्योग या उद्योग धंधे है या औद्योगिक फैक्ट्रियां है, कारखाने हैं, इनकी भी क्या हुई, स्थापना हुई। तो यहाँ पे क्वेश्चन पूछते हैं कि रेलवे की शुरुआत का शहरों पर क्या प्रभाव पड़ा, तो ये चार पांच पॉइंट है। देखो भैया, अपने इतिहास जो पढ़ रहे हैं ना, उस इतिहास को मैं आपको एनसीईआरटी का सिलेबस है अपना आसानी से समझ में नहीं आता है, ठीक है। पढ़ने से हम आपको पढ़ाते हैं, उससे पहले हमें भी थोड़ा सा उसको देखना पड़ता है। अब मैं यहाँ पर आपको इस प्रकार से तैयार कर रहा हूँ कि इनसे जो क्वेश्चन बनते हैं ना, उन क्वेश्चन के अकॉर्डिंग मैं आपको पढ़ा रहा हूँ कि क्वेश्चन आ जाए तो आप परेशान न हो, क्योंकि कई स्टूडेंट के कमेंट आते हैं कि गुरुजी ते समझाओ तो हो, लेकिन मान क्वेश्चन को उत्तर दे को नहीं आवे। तो थोड़ा सा मैंने अपने फॉर्मेट जो है वो सिस्टम थोड़ा चेंज कर दिया है। अब मैं आपको जो टॉपिक पढ़ा रहा हूँ उसको क्वेश्चन बना के पढ़ा रहा हूँ कि इस प्रकार का क्वेश्चन आ जाए तो बच्चे कैसे आंसर देंगे। तो थोड़ा सा आपको समझना है, थोड़ा सा आपको ध्यान रखना है। अब ये आपने दो पॉइंट और है, थोड़ा सा इनको समझ लो, ये ब्रैकेट में साइड में अपने बुक में दी हुई है। एक तो है कस्बा। कस्बा किसको बोलते हैं भैया? जो गांव होता है भैया, उस गांव में जो एक छोटा सा नगर होता है उसको क्या बोलते हैं, कस्बा बोलते हैं। और ये नगर किसके ऊपर होता है, किसी विशिष्ट व्यक्ति के नाम पर होता है। जैसे आपने देखा होगा कई गाँव में होते हैं ना, गांव के अंदर ही कोई शिवाजी नगर है, अपने प्रताप नगर है, अपने नेहरू नगर, अपने शास्त्री नगर, इस प्रकार से गाँव में भी कोई नाम रखते हैं छोटे मोटे, ठीक है, किसी व्यक्ति के नाम पर, कोई स्वतंत्रता सेनानी के नाम पर, किसी अपने शहीद के नाम पर जो नाम रखे जाते हैं उनको क्या कहते हैं, नगर कहते हैं। तो ये नगर कहाँ होते हैं, ग्रामीण जो क्षेत्र होते हैं ना भैया, ग्रामीण क्षेत्रों में जो छोटे नगर होते हैं उनको क्या कहते हैं, अपने कस्बा कहते हैं। कहाँ पर, ग्रामीण क्षेत्रों में छोटे नगर, उनको क्या कहेंगे, कस्बा, ठीक है, मतलब जहां पे 10 15 20 घर हो वो हो गए। एक है भैया गंज। गंज क्या है, देखो ये कई बार पूछा आता है, एक छोटा लेकिन कैसा स्थायी बाजार, मतलब एक ऐसा बाजार जो है तो क्या छोटा सा लगता है लेकिन वो लगता परमानेंट है, उसको क्या बोलते हैं, गंज कहा जाता है। ओके, तो ये थी अपने आज की क्लास। अब आप कॉपी निकालो और हेडिंग लगाओ औपनिवेशिक शहरों की पड़ताल, औपनिवेशिक रिकॉर्ड्स और शहरी इतिहास, और लिखो भैया इसमें लिखो औपनिवेशिक शासन में बेहिसाब आंकड़ों और जानकारियों के संग्रह पर, औपनिवेशिक शासन ने बेहिसाब आंकड़ों और जानकारियों के संग्रह पर आधारित था। अंग्रेजों ने हिसाब किताब रखने के लिए, अंग्रेज हिसाब किताब रखने के लिए व्यापारिक गतिविधियों का ब्यौरा रखते थे तथा समय-समय पर सर्वेक्षण करते तथा सरकारी रिपोर्ट भी प्रकाशित करते थे। औपनिवेशिक काल में रिकॉर्ड्स रखने के लिए धीरे-धीरे मानचित्र या नक्शे बनवाए जाने लगे। ये मानचित्र या नक्शे सर्वे ऑफ इंडिया, जिसका गठन 1878 में हुआ, उसके द्वारा तैयार किए जाते थे। पैराग्राफ चेंज करके लिखो, मानचित्र ओब्लिक नक्शे तैयार करवाने के पीछे प्रमुख उद्देश्य निम्नलिखित थे। प्रमुख उद्देश्य निम्नलिखित थे। अब लिखो भैया इसका आंसर लिखो अपने। नंबर एक, सरकार का मानना था कि किसी स्थान की बनावट एवं भूदृश्य को समझने के लिए मानचित्र आवश्यक होते हैं। नंबर दो, मानचित्रों के द्वारा शहरी प्रदेश पर नियंत्रण बनाए रखा जा सकता था। नंबर तीन, मकानों की सघनता एवं गुणवत्ता, सड़कों की स्थिति तथा व्यावसायिक संभावनाओं का पता लगाने के लिए भी मानचित्र बनाए जाते थे। नंबर चार, शहरों के मानचित्र से हमें उसकी पहाड़ियाँ, नदियाँ, जंगलों का पता चलता था।
नंबर पाँच, अपनी सत्ता को मजबूत करने तथा शहर को विकसित करने के लिए भी मानचित्र बनाए जाते थे। ओके, अब आगे लिखो भैया, फिर आगे लिखो आप, ब्रिटिश काल में ये हो गया अपना पॉइंट पूरा, ठीक है। हेडिंग लगाओ फिर आप, हेडिंग नहीं सॉरी आगे लिखो पैराग्राफ चेंज करके। ब्रिटिश काल में औपनिवेशिक शहरों के रिकॉर्ड्स भी रखे जाते थे, रिकॉर्ड्स भी रखे जाते थे, रिकॉर्ड्स भी रखे जाते थे। इन रिकॉर्ड्स को रखने के पीछे निम्नलिखित उद्देश्य थे। नंबर एक, यह पता लगाने के लिए कि जनसंख्या में क्यों तथा किस गति से वृद्धि हो रही है। नंबर दो, ये रिकॉर्ड्स स्वास्थ्य की दृष्टि से महत्वपूर्ण होते थे। नंबर तीन, शहर और ग्रामीण जनसंख्या का हिसाब लगाने के लिए। नंबर चार, कानून व्यवस्था बनाए रखने में ये रिकॉर्ड सहायता करते थे। नंबर पाँच, शहरों में व्यापारिक गतिविधियाँ किस प्रकार संचालित हो रही है तथा उनमें क्या परिवर्तन हो रहा है, इसके लिए रिकॉर्ड्स बनाए जाते थे। नंबर छः, जनसंख्या के आंकड़े <coughs> सॉरी भैया, जनसंख्या के आंकड़े, बीमारियाँ तथा मृत्यु दर का हिसाब रखने के लिए। नंबर सात, ये आंकड़े स्वास्थ्य की दृष्टि से भी महत्वपूर्ण होते थे। नंबर आठ, शहर में समाज का जीवन कैसा है तथा उसमें किस प्रकार परिवर्तन होता है, इसका हिसाब रखने के लिए भी रिकॉर्ड्स रखे जाते थे। नंबर आठ, शहर का विकास करने के लिए। तो ये आठ नौ पॉइंट आपको लिखा दिए भैया। यहाँ पर क्वेश्चन ये आता है कि औपनिवेशिक काल में रिकॉर्ड्स क्यों रखे जाते थे, कोई चार या पाँच या छह कारण बताइए। तो आपको आठ नौ पॉइंट में लिखा चुका हूँ, कोई भी आप अपनी इच्छा के अनुसार याद कर सकते हो। अब हेडिंग लगाओ भैया, बदलाव और रुझान, बदलाव और रुझान।
ठीक है, इसमें लिखो भैया, भारत में पहली जनगणना अठारह में हुई। भारत में पहली जनगणना अठारह में लॉर्ड मेयो के समय हुई, लेकिन यह व्यवस्थित जनगणना नहीं थी। पहली व्यवस्थित जनगणना अठारह में लॉर्ड रिपन के समय हुई। इस गण जनगणना के बाद कुछ दिलचस्प रुझान सामने आए कि सन 1800 के बाद कि सन 1800 ईस्वी तक शहरीकरण की रफ्तार धीमी थी, लेकिन 1900 से 1940 के मध्य यही शहरी आबादी 13 प्रतिशत हो गई तथा मद्रास, बम्बई और कलकत्ता जैसे विशाल शहर विशाल शहर बन गए। अठारह में भारत में रेलवे की शुरुआत हुई। भारत में पहली rail Lord Dalhousie Lord Dalhousie के समय मुंबई से थाना के बीच 34 किलोमीटर चली। रेलवे की शुरुआत होने से शहरों पर भी प्रभाव पड़ा, शहरों पर भी प्रभाव पड़ा जो इस प्रकार है। अब यहाँ पे क्वेश्चन ये पूछते हैं भैया अठारह में रेलवे की शुरुआत होने से शहरों पर क्या प्रभाव पड़ा, तो इसमें लिखो आप, रेलवे की शुरुआत से आर्थिक गतिविधियों के केंद्र, रेलवे की शुरुआत से शहर आर्थिक गतिविधियों के केंद्र, शहर आर्थिक गतिविधियों के केंद्र बन गए, क्योंकि ये शहर पुराने मार्गों एवं नदियों के समीप थे। प्रत्येक रेलवे स्टेशन कच्चे माल के संग्रहण एवं आयातित वस्तुओं के वितरण का केंद्र बन गया। रेलवे के विस्तार से, रेलवे नेटवर्क के विस्तार से रेलवे वर्कशॉप एवं रेलवे कॉलोनियों की स्थापना भी होने लगी, जिसके फलस्वरूप बरेली, जमालपुर और वाल्टेर जैसे नगर और वाल्टेर जैसे रेलवे नगर अस्तित्व में आए। ये पॉइंट भी आपका कंप्लीट हो चुका है। इसके अलावा ये भी लिख लो, रेलवे के कारण आवागमन और आयात निर्यात बढ़ा तथा साथ ही साथ शहरों का औद्योगिक विकास भी हुआ। अब ये दो पॉइंट है ना, ये अलग है भैया, इसमें नहीं है, आपके ब्रैकेट में अपने दिए होते हैं ना बुक में, तो यहाँ से क्वेश्चन आते हैं कई बार, कस्बा किसे कहते हैं, गंज किसे कहते हैं, इनको आप ऐसा का ऐसा लिख लो, बाकी की चर्चा करेंगे अपने नेक्स्ट वीडियो में। ओके भैया, दैट्स.